बिना मेजररिंग कप्स के आज हम बनाइंगे बहुत ही सिंपल बहुत जादा तेस्थीर 7 स्पून चोकलिक केक , الص्वЭड चोकलिक केक जिसे बनाना है बहुत असान नोरी बहुत जादा तेस्टी लगता है खाने में बहुत असान रेसिपी है ये केक की तो चलिए स्टार्ट करते है आज की रेसिपी तो सेवन स्पून केक के लिए हमें सबसे पहले गनाश रेडी करना है इसका तो जिसके लिए मैंने डबल बॉलर मैटर की हल से एक बॉल में चौक्रे लिए साथ इसमें बटर और दूर डाल के इस लिए मैंने एक बॉल में साथ चमच ड़ी डाला है तो बस इस तरीके से ही चमच के मेजर्मेंट से हमें इसमें अपने इंडीडियन डालने हैं साथ चमच ड़ी के साथ मैंने साथ चमच इसमें ऑयल डाला है तो बस साथ चमच ऑयल के साथ ही इसमें डालेंगे साथ चमच प इस चन्वी में मैंने टोटल व्राइ इंग्रिएंट साथ चम्मस डाले हैं जिसके लिए मने पांक चमच मैंधा और बो चमच मैने इसमें कौको पाॉडर राचन किया है और अब हमें इन्माइ इंग्रिएंट्स चान जेसे चान लेना है अब चानने के बाद मैंने इसे च musimy कर लिए ऊसम Lesk करने के बाद मैंने इसमें दूद ऐड कियाiron इस इसके बाद हमें इसमें आड़ करना है baking powder और साथी baking soda और अब हमें इन्हें बैटर में अच्छे से mix कर लेना है तो बस mix करने के बाद हमारा जो बैटर है वो proper ready है इसके बाद मैंने इसे grease किये हैं मोल में इस तरीके से डाल दिया है तो हमें अपने मोल को पहले से butter paper लगा के grease क रखना है इसके बाद इस तरीके से butter को डाल के इसे tap कर लेना है और अब हमें इसे preheat कड़ाई में bake करना है यह कड़ाई मैंने पहले ही गरम होनी के लिए रखती थी तो अब इस कड़ाई में हमें इसे 25-30 मिनट bake करना है लो फ्रेम पे 25-30 मिनट पाद हमारा जो cake है वो अच आप देख सकते हैं केक जो है बिल्कुल जालीदार बना है अच्छे से बेख हो चुका है यह तो बस अब इस cake को मैंने दो layers में cut किया है तो इसके लिए मैंने knife से इस तरीके से इसमें cut लगाया है और इसके बाद मैंने ठैड लिया है धागा और इस तरीके से बीच में से इ में set होने के लिए वो भी अच्छे से set हो चुका है तो एक बार मैं चम्मा से से अच्छे से mix कर लूग इस तरीके से ताकि यह थोड़ा सा smooth हो जाए तो चलिए इसके बाद अब हमें केक बोट पे थोड़ा सा गनाश लगाना है इसके बाद जो दो लेर कट की थी उसकी एक लेर हमें इस गनाश की उपर रग देना है इसके बाद मैंने शुगर सिर्फ से से moist किया है शुगर सिर्फ बनाने के लिए मैंने 3-4 चमच गरम पानी में 1-5 चमच चीनी का पाउडर डा के अच्छे से मिक्स कर लिया है इसके बाद मैंने इस तरीके से जो है गनाश स्प्रेट किया है इस पे मैंने पाइपिंग बैग में गनाश को फिल कर लिया था इसके बाद इस तरीके से केक लियर पर हमें स्प्रेट करना है इसके बाद हमें के की दूसी लेर रखनी है इसे भी हमें शु surge सिर्फ से अच्छे से moist करना है और इसके बाद जो गनाश aikya किया था उस गनाश को हमें इस तरीके से पूरे cake पे अच्छे से spread कर देना है तो idée जो गनाश है वह मैंने पूरे अच्छे से cake पे spread कर दिया है और इसी गनाश कि हमें cake के sides को भी अच्छे से इस तरीके से cover कर देना है तो बस इस तरीके से जो गनाश था मैंने उस गनाश से sides भी cake के अच्छे से cover कर दिये हैं तो बस इस तरीके से पूरे cake को हमें गनाश से cover कर देना है इसके बाध जो extra sides में तोड़ा चोकलेट लगा रहा है कि ऐसे मैंने clean कर दिया है अब इसके बाध मैंने इसे डेखोलेट किया है जिसके लिए मैंने चोकलेट को ग्रेटर से ठोड़ा इस तरीके से de scored करने के लिए grade कर दिया था और अब इसके बाद मैंने थोड़े से चोकोचिप से साइट से इस तरीके से डेकोरेट किया है तो बस इस तरीके से मैंने पूरे केक की साइट को चोकोचिप से डेकोरेट कर दिया है और अब इसके बाद मैंने इसके ऊपर यह strawberry से ऊपर decorate कर दिया इस तरीके से तो बस बिल्कुल ready है हमारा यह cake आप देख सकते हैं दिखने में कितना अच्छा लग रहा है मैंने इसे cut किया है cut करने के बाद इसे करेंगे हम बवसर तो बहुत ही simple और tasty बनता है यह seven spoon chocolate cake खाने में बहुत ज़्यादा tasty लगता है तो अगर आपको यह simple सी chocolate cake की recipe पसंद है तो एक पर धर पर जबूर काई कीशेएगा और मेरी और recipes के लिए मेरी चैनल को subscribe और recipes को please like share करना ना भूले